नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dhauladhar updates में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल में देख ही चुके हैं कि आज 8 जून 2020 की ताज़ा खबरें जो हैं आपके लिए इस वीडियो में लेके आया हूं। तो ब्रेकिंग न्यूज़ है हिमाचल प्रदेश, आज की सभी बड़ी खबरें जो हैं आपको इस एक ही वीडियो में जो है बताई जाएंगी। तो इम्पोर्टेंट न्यूज़ है आज की, तो वीडियो को मिस ना करें और वीडियो को एंड तक जरूर देखें, तभी आपको जो है पूरी जानकारी सही से मिल पाएगी। उससे पहले अगर आप हिमाचली हैं तो इस चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लें ताकि आपको आगे आने वाली हर लेटेस्ट अपडेट की नोटिफिकेशन जो है आपको हमारे चैनल द्वारा मिल सके। तो चैनल को जल्द से जल्द SUBSCRIBE कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। नीचे कमेंट सेक्शन में जय हिंद जरूर लिखें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज की पहली और बड़ी खबर, यूजी परीक्षाएं शुरू करने के लिए एचपीयू को सरकार के आदेशों का इंतजार। पूरी जानकारी डिटेल में बताते हैं। स्नातक डिग्री कोर्स की पांचवें सेमेस्टर और पहले और दूसरे वर्ष की परीक्षाओं का प्रदेश के करीब डेढ़ लाख छात्र इंतजार कर रहे हैं। प्रदेश विश्वविद्यालय परीक्षा करवाने को सरकार के आदेशों का इंतजार कर रहा है। प्रश्न पत्र छपवाने और रोल नंबर जारी करने से लेकर परीक्षा केंद्रों में उत्तर पुस्तिकाओं व प्रश्न पत्रों की सप्लाई पहुंचाने और स्टाफ के ड्यूटी सहित अन्य व्यवस्था करने में विश्वविद्यालय को कुछ समय लगना है। सरकार का फैसला आने के बाद विश्वविद्यालय को प्रदेश के करीब एक सौ चौहत्तर परीक्षा केंद्र में इंतजाम करने को कम से कम दो सप्ताह लगेंगे। पब्लिक ट्रांसपोर्ट खुलने के बाद अब 10 जून को कॉलेजों की छुट्टियां समाप्त होने पर परीक्षाओं पर सरकार फैसला ले सकती है। 15 जून 2020 तक भी फैसला आया तो जुलाई के पहले सप्ताह में परीक्षाएं शुरू हो सकती हैं। तो अगर 15 जून तक अगर सरकार का फैसला आ गया परीक्षाओं से लेकर, तो जुलाई के पहले हफ्ते में जो है कॉलेजों की परीक्षाएं जो है होंगी। सरकार और विश्वविद्यालय प्रशासन को इन परीक्षाओं में सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखने की चुनौती से निपटने को पूरा प्लान बनाना पड़ेगा। अगली बड़ी खबर, हिमाचल में बारिश और अंधड़ चलने की चेतावनी। 12 जून 2020 तक मौसम खराब रहने के आसार। अगली बड़ी खबर, कल से नहीं चलेंगी, यानी कि आज आज सोमवार से प्राइवेट बसें न्यूनतम किराया दस रुपये मांगा। तो पूरी जानकारी डिटेल में बताते हैं। निजी बस ऑपरेटरों ने सोमवार यानी कि आज से बसों का संचालन बंद करने का फैसला लिया है। हिमाचल में करीब इकतीस सौ निजी बसें हैं। प्रदेश निजी बस ऑपरेटर संघ की रविवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुई बैठक में यह निर्णय लिया है। यह बैठक प्रदेश अध्यक्ष राजेश प्रसाद राजेश पराशर के नेतृत्व में की गई। संघ के महासचिव रमेश कमल ने बताया कि जब तक प्रदेश सरकार बस ऑपरेटरों की मांग पर गौर नहीं करती, निजी बसों का संचालन नहीं किया जाएगा। अगली बड़ी खबर, राय महतपुर रेलवे स्टेशन पर होगी ऑल इंडिया ट्रेन की बुकिंग। तो बड़ी खबर है ये भी। हिमाचल प्रदेश और पंजाब की सीमा पर स्थित जिला ऊना के पहले राय महतपुर रेलवे स्टेशन पर अब आउटसोर्सिंग के आधार पर टिकट बुकिंग काउंटर जल्द खोलने जा रहा है। काउंटर खोलने के बाद इस क्षेत्र के लोग पूरे भारत में कहीं के लिए भी टिकट बुक करवा पाएंगे। उत्तर रेलवे ने जारी औपचारिकताएं पूर्ण कर अम्बाड़ा मंडल के वरिष्ठ वाणिज्य प्रबंधक को टेंडर प्रक्रिया प्रारंभ करने को कहा है। तो ये थी आज की सभी बड़ी खबरें। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को आप लाइक करना बिल्कुल ही ना भूलें और चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कर रखें ताकि आपको आगे आने वाली हिमाचल प्रदेश की हर लेटेस्ट ब्रेकिंग न्यूज़ की जो है अपडेट हमारे चैनल के द्वारा मिल सके। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उनको भी आज की सभी बड़ी खबरों के बारे में पता लग सके। तो अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।